जय हिंद साथियों, आज के वीडियो में बात करेंगे इम्पोर्टेंट फेस्टिवल और मेलों के बारे में। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, छठ पर्व पे किस देवता की पूजा की जाती है? तो जो दोस्तों छठ त्यौहार मनाया जाता है उसमें किस देवता की पूजा की जाती है? तो उसमें की जाती है शिवजी भगवान की नहीं, उसमें की जाती है सूर्य भगवान की। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अब मैं बताता हूं आपको किस किस राज्य में छठ पूजा मनाई जाती है। तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बनेगा बिहार राज्य और दूसरे नंबर पर है झारखंड। अगर आपसे पूछे कि छठ पर्व किस राज्य में मनाया जाता है तो बिहार आपको टिक करना है, अगर बिहार ना हो तो झारखंड करना है। अब दूसरी आपको बता दूं ट्रेंड क्या चल रहा है आजकल। आजकल दोस्तों महीना पूछता है किस महीने में यह त्यौहार मनाया जाता है, लेकिन हिंदी महीना पूछेगा। तो यह कौन से महीने में मनाया जाता है? कार्तिक मंथ में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैसाखी का त्यौहार इनमें से किसने शुरू किया था या किस घटना के बाद यह त्यौहार शुरू हुआ था? तो चारों ऑप्शन आपके सामने है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसकी शुरुआत हुई थी जब खालसा पंथ की शुरुआत की गई थी या स्थापना की गई थी, उसके बाद में बैसाखी की त्यौहार मनाने लगे थे। इसकी स्थापना किसने करी थी? तो गुरु गोविंद सिंह जी ने करी थी, जो कि सिख धर्म के दसवें गुरु थे। और बता दूं किस साल करी थी, तो 1969 में खालसा पंथ की शुरुआत करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौरोज या जिसको हम नवरोज भी बोलते हैं, इनमें से किससे संबंधित है, यानी किन लोगों से संबंधित है नवरोज का त्यौहार? तो वो है पारसी लोगों से। अब आपको बता दूं तो यह इनका नया साल होता है और इसकी शुरुआत किसने करी थी? तो बलबन ने इसकी शुरुआत करी थी। इनमें से कौन सा त्यौहार इस्लाम धर्म में रमज़ान महीने का अंत यानी एंड प्रदर्शित करता है? तो इन चारों में से आपको कौन सा ऐसा लग रहा है जो इस्लाम धर्म में रमज़ान महीने का लास्ट बताता है? तो वो बताता है ऑप्शन नंबर वन ईद उल फितर। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा, निम्न में से किसे गणेश चतुर्थी को एक सार्वजनिक उत्सव के रूप में शुरू करने का श्रेय दिया जाता है? यानी जो गणेश चतुर्थी है उसको शुरू किसने किया था? चार ऑप्शन आपके सामने, अंबेडकर, गोखले, बाल गंगाधर तिलक या ज्योतिबा फुले जी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बाल गंगाधर तिलक ने गणेश चतुर्थी की शुरुआत करी थी। अब मेनली किस राज्य में मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है महाराष्ट्र में और दूसरे नंबर पर गोवा आता है। ये दोनों ही फैक्ट याद रखिएगा। और गणेश जी की इसमें पूजा होती है। बथुकम्मा एक प्रसिद्ध त्योहार है, किस राज्य का है? बथुकम्मा किस राज्य का त्योहार है? तो वो है तेलंगाना राज्य का। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। इसके बारे में बता दूं तो दोस्तों ये नौ दिन का त्यौहार होता है और किस दिन से शुरू होता है? जब दुर्गा नवरात्रा होता है उस दिन से शुरू होता है। और किस महीने में मनाया जाता है? सितंबर या अक्टूबर के बीच में मनाया जाता है।
सरहुल पर्व की बात करें, सरहुल फेस्टिवल किस राज्य से संबंधित है? तो आपको बताना है सरहुल किससे संबंधित है, तो वो है ऑप्शन नंबर बी झारखंड राज्य से संबंधित है सरहुल पर्व। इसके बारे में बात करें तो किस महीने में मनाया जाता है, तो चैत्र महीने में मनाया जाता है हिंदी कैलेंडर के अनुसार, और इसको फेस्टिवल ऑफ फ्लावर्स के नाम से भी जाना जाता है। Which city is famous for Bali Jatra festival? तो बाली जात्रा उत्सव के लिए इनमें से कौन सा शहर प्रसिद्ध है? दोस्तों सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट में आपको पैटर्न बदल के भी पढ़ाऊंगा। तो यह मनाया जाता है कटक शहर में, जो कहाँ का शहर है? उड़ीसा का शहर है। और आपको बता दूं तो भैया इसको क्यों मनाया जाता है, उड़ीसा का जो समुद्री इतिहास है उसको याद करवाने या बताने के लिए इसको मनाया जाता है। और यह कब मनाते हैं? कार्तिक महीने में मनाते हैं, लगभग अक्टूबर या नवंबर महीने के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा, पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन के उपलब्ध में या उपलक्ष्य में, दोस्तों इसको उपलक्ष्य समझिएगा, में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है option number D Eid ul Miladunnabi. Next question है, which of the following combination of the state and the festival. तो इनमें से कौन से स्टेट और फेस्टिवल का मैचिंग नहीं हो रहा है, आपको वो बताना है। राजस्थान में गणगौर त्यौहार मनाते हैं, गुजरात में दुर्गा पूजा, महाराष्ट्र में गणेश चतुर्थी, उत्तर प्रदेश में कृष्ण जन्माष्टमी। तो इन चार में से तीन तो सही है, एक गलत है, आपको समझ गए होंगे, वो है ऑप्शन नंबर बी गलत है, क्योंकि दुर्गा पूजा दोस्तों कहाँ की जाती है? वेस्ट बंगाल में की जाती है मेनली। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। और याद रखिएगा दुर्गा पूजा वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा, फ्लेमिंगो महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो फ्लेमिंगो किस राज्य का उत्सव है? तो वो है option number D Andhra Pradesh का। अगर मैं दोस्तों आपको फ्लेमिंगो उत्सव के बारे में डिटेल से बताऊं तो यह तीन दिन का त्यौहार होता है, सर्दियों में मनाया जाता है। और इसको क्यों मनाया जाता है दोस्तों, आंध्र प्रदेश में एक झील है पुलकिट झील, उसको वहाँ पे टूरिज्म को इंक्रीज करने के लिए या प्रमोट करने के लिए यह त्यौहार मनाया जाता है। रोंगाली बिहू किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? दोस्तों बिहू अगर आपको दिख जाए कहीं भी तो आपको एक ही ऑप्शन याद रखना है, वो है असम राज्य। कोई सा भी बिहू हो आपको बस असम याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। और किस महीने में मनाया जाता है? तो अप्रैल महीने में यह मनाया जाता है। जल्लीकट्टू निम्न में से किस त्योहार से संबंधित है? तो जल्लीकट्टू दोस्तों जिनमें सांड से संबंधित एक खेल है, किस त्योहार पे मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर बी पोंगल त्योहार पे मनाया जाता है। और किस राज्य का त्योहार है? तो आपको बता दूं यह तमिलनाडु का त्योहार है। और आपको बता चुका हूं सांड से संबंधित खेल है, जैसा कि आप साइड में फोटो भी देख पा रहे होंगे।
उगादी नामक पर्व निम्न में से किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? दोस्तों सीएचएसएल हो, सीजीएल हो, कोई भी एसएससी का एग्जाम हो या और कोई इंपॉर्टेंट एग्जाम हो, यह क्वेश्चन जरूर बनता है, फेवरेट क्वेश्चन है एसएससी का। तो आपको बताना है उगादी किससे संबंधित है, तो वो है कर्नाटका राज्य से। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा। राजगीर महोत्सव किस स्टेट में मनाया जाता है? तो राजगीर महोत्सव संबंध रखता है उत्तर प्रदेश से। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, याद रखिएगा option number D. Which city host the Kala Ghoda art festival February every year? तो भैया फरवरी में जो हर साल काला घोड़ा कला उत्सव होता है वो किस शहर में मनाया जाता है या आयोजित किया जाता है? तो वो किया जाता है मुंबई में, जो कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। ऑप्शन नंबर वन राइट हो जाएगा। दोस्तों याद रखिएगा फरवरी में मनाया जाता है काला घोड़ा उत्सव। नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा, in which state is the Madhavpur Mela held annually? तो जो माधवपुर का मेला हर साल भरता है वो किस राज्य में भरता है? तो वो भरता है गुजरात राज्य में। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। रथ यात्रा उत्सव किस शहर में मनाया जाता है? कोंकण में, पुरी में, हरिद्वार या द्वारिका में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पुरी में मनाया जाता है रथ यात्रा उत्सव। नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा, महाकुंभ कितने वर्षों के अंतराल में होता है? तो जो महाकुंभ का मेला लगता है दोस्तों आपको बता दूं टोटल 12 साल के बाद में यह मेला लगता है। तो ऑप्शन नंबर वन राइट हो जाएगा। चार शहरों में लगता है, चार बड़े शहर हैं, इलाहाबाद, हरिद्वार, नासिक और उज्जैन में लगता है। ये चारों ही जगह याद रखिएगा। ऑप्शन में आपको कई बार तीन दिए मिलते हैं, चौथा कोई और दिया मिलता है और आपसे पूछता है कि महाकुंभ का मेला कहाँ लगता है। Which state host the annual Surajkund craft Mela? तो जो सूरजकुंड का क्राफ्ट मेला है वो कहाँ पे लगता है? तो ये लगता है भैया दोस्तों हरियाणा के फरीदाबाद में, और फरवरी के मंथ में लगता है। तो ऑप्शन नंबर वन राइट हो जाएगा। लासोंग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो आपको बताना है लोसोंग उत्सव किस राज्य से संबंध रखता है। तो यह रखता है सिक्किम राज्य से। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा और यह दिसंबर के मंथ में मनाया जाता है। Which of the following is a monsoon festival India? तो भैया कौन सा ऐसा फेस्टिवल है या उत्सव है जो मानसून को दिखाता है या मानसून की स्टार्टिंग को बताता है? तो वो बताता है Teej. Option number B Teej उत्सव याद रखिएगा। और किस देवी से समर्पित है? तो पार्वती देवी को समर्पित है। Hemis festival is celebrated in, तो जो हेमिस उत्सव है किस स्टेट में या किस यूटी में मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है ऑप्शन नंबर डी लद्दाख में। और आपको बता दूं हेमिस राष्ट्रीय उद्यान भी है जो भी लद्दाख में है।
In which of the following state is the Hornbill festival held annually? तो जो हॉर्नबिल का त्यौहार होता है हर साल वो किस राज्य में मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है ऑप्शन नंबर डी नागालैंड राज्य में। और भैया आपको बता दूं 10 दिन का ये त्यौहार होता है, 1 दिसंबर से 10 दिसंबर तक चलता है और इनको फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल भी कहा जाता है, यानी त्योहारों का त्यौहार भी इसको कहा जाता है। नुआखाई उत्सव मुख्य रूप से किस राज्य में मनाया जाता है? तो नुआखाई किस राज्य का उत्सव है? तो वो है ओडिशा का। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़े पशु मेले में से एक सोनपुर का मेला निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो जो सोनपुर का पशु मेला है वो है बिहार राज्य का। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों काफ़ी बड़े मेले में से एक है, तो इसको याद रखिएगा, सोनपुर बिहार से संबंध रखता है। अंबुबाची किस राज्य में मनाया जाता है? दोस्तों ऑप्शन वाले सारे क्वेश्चन हो गए हैं, हम आपको जल्दी से जल्दी क्वेश्चन कराने की कोशिश करूंगा। तो अंबुबाची लगता है असम राज्य में। बोनालू कहाँ का त्यौहार है? तो जो बोनालू त्यौहार है वो है तेलंगाना राज्य का, याद रखिएगा। कर्मा फेस्टिवल किस राज्य से संबंध रखता है? तो वो झारखंड से संबंध रखता है। ओणम की बात करूं तो ओणम दोस्तों केरल राज्य का त्यौहार है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। खजुराहो की बात करें तो जहां पे आपको खजुराहो आ जाए तो मध्य प्रदेश को याद रखिएगा, आपके 99% क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे। एलिफेंटा उत्सव की बात करूं तो महाराष्ट्र में मनाया जाता है। याओसंग फेस्टिवल इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट, मणिपुर राज्य में मनाया जाता है। चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है मेघालय में। वांगला फेस्टिवल, यह भी इंपॉर्टेंट बनेगा, वांगला है मेघालय में मनाया जाने वाला त्यौहार। कोणार्क फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है उड़ीसा राज्य में। लठमार होली बच्चा बच्चा जानता है कि यूपी की फेमस है। बुक्शा बर्ड फेस्टिवल दोस्तों सीजीएल में आया हुआ क्वेश्चन है और वेस्ट बंगाल से संबंध रखता है। बिहुल की बात करूं तो बिहार राज्य से संबंध रखने वाला उत्सव है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। कैसा लगा आप सभी को वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ दोस्तों टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाकर प्लीज़ ज्वाइन हो जाना। और आप सभी का पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू।